तो हाय फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। कैसे हो आप सभी? तो आप सभी स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स ये देखिए, मैंने इसको ब्लॉक सेट कर लिया है, रिंग डाल करके ब्लॉक पिस्टन लगा लिया है। और लगाने के बाद चलिए लाल रबड़ जो स्टिक रबड़ जो दिख रहा है, इसको अच्छी तरह से सुलेशन दे करके इसको बैठा देते हैं। और बैठाने के बाद इसका जो स्लीव है, स्लीव लगाते हैं। तो स्लीव लगाने से पहले आपको हेड में भी एक, एक ग्रुप बना होता है, उसमें भी आपको लाल रबड़ लगाना पड़ेगा ताकि ऊपर नीचे से आयल ना लीकेज हो। और बैठा रबड़ बैठाने के बाद इसका स्लीव को बैठा करके इसको हेड को हम लगा देंगे। तो अगर ये इजी नहीं जा रहा है तो हल्का इसको थोड़ा फोर्स दे, हल्का हैमर से ठोक करके इसको अच्छी तरह से बैठा ले। और इसमें ध्यान देने वाली बात है कि आपका जो लाल रबड़ में जो स्लीव है वो अच्छी तरह से ग्रुप में बैठना चाहिए। नहीं बैठेगा तो उससे क्या होगा कि आयल लीकेज होना शुरू हो जाएगा। तो देखिए फ्रेंड्स, ये मेरा हेड बैठ गया है। हेड बैठाने वक्त थोड़ा ध्यान दे कि इसका हेड गैस्केट नीचे ना गिरे, क्योंकि उसको अच्छी तरह से सुलेशन दे करके चपका दे हेड में। कभी-कभी होता क्या है कि जब इसको हम ठोक करके बैठाते हैं तो हेड गैस्केट नीचे गिर जाता है, तो इस बात का ध्यान रखें। तो ये मेरा देखिए पुशरड लग गया है। तो पुशरड लगाने के लिए इसमें ज़्यादा कुछ नहीं करना है। अंदर वाला जो केम फ्लावर होता है उसमें इनलेट वाल का पुशरड लगाएं और बाहर वाला जो केम फ्लावर है उसको एग्जॉस्ट में लगाएं। और इसको हेड का जो स्टड है इसमें अच्छी तरह से सुलेशन दे दें और सुलेशन देने के बाद ही रॉकर सेट करें। अगर नहीं सुलेशन देंगे तो कभी-कभी होता क्या है कि यहाँ से आयल लीकेज होता है, हेड का फेस ख़राब होने की वजह से यहाँ से आयल जाने लगता है, तो जिसकी वजह से हेड के द्वारा स्टड के द्वारा नीचे आयल जाता है, लाल रबड़ के पास लीकेज हो जाता है। तो इसका भी हमेशा ध्यान रखना चाहिए। तो मेरा पुशरड लग गया है, हेड का स्टड में सुलेशन भी लग गया है। और ये देखिए चिड़िया रॉकर सेट है, इसको भी हम सेट कर लेते हैं। तो रॉकर सेट बहुत ईजी तरीका से लग जाता है, इसमें कुछ भी समस्या ज़्यादा नहीं होता है। तो इसमें हमेशा इस बात का ध्यान रखना है कि पुशरड जो है सो कि सही से लगे, जिससे कोई दिक्कत ना हो। अगर पुशरड अगर उल्टा लग जाएगा तो इसमें क्या होगा कि आपका साइलेंसर से हवा लेगा और एयर फिल्टर से धुआं मारने लगेगा। तो इसको विशेष ध्यान रखना चाहिए एक मैकेनिक को, ताकि ये रड उल्टा ना हो। कभी-कभी ऐसा होता है जो कि हड़बड़ में लोग रहते हैं तो इधर का रड उधर लग जाता है, तो इसका भी ध्यान रखना चाहिए। तो ये मेरा देखिए रॉकेट सेट हो चुका है और इसमें हम नट लगा करके इसको हम टाइट कर देते हैं। तो इसको हेड को टाइट करने के लिए कभी भी आप कोना कोनी हेड टाइट करें, कोना कोनी नहीं कीजिएगा तो हेड अच्छा से टाइट नहीं होगा। तो इसको हमेशा इस बात का ध्यान रखें। तो मेरा देखिए हेड का नट टाइट हो गया है और टाइट इसको हम अच्छी तरह से कर लिया है। इसे टाइट करने के बाद अंदर वाला पैनल का दो बोल्ट होता है दस नंबर का हाफ इंची का, उसको हम टाइट कर देते हैं।
तो फ्रेंड्स, ये मेरा देखिए पैनल का भी बोल्ट टाइट हो गया है। और टाइट होने के बाद फिर आगे का जो इसका जो टाइट करना है पैनल, ये सब लगाना है, वो सब हम लगा लेते हैं। तो साइड पैनल में मेरा देखिए हम इसको लगा देते हैं। तो साइड पैनल को अच्छी तरह से नट बोल्ट से टाइट कर दे ताकि इसका जो हवा है पूरी तरह से ब्लॉक को लगे। और ये मेरा इनलेट मैनिफोल्ड का नट बोल्ट लगा करके इसको हम टाइट कर दे। तेरह नंबर का नट होता है इसमें, ज़्यादा कुछ भी नहीं है, पैकिंग दे करके टाइट कर दिया जाता है। और एयर होस है, एयर होस को टाइट करने के लिए अच्छी तरह से इसको चेक करके लगाए, कहीं से कटा फटा नहीं है। और इसका टाइफिड का क्लियरेंस दे देते हैं दस केज का। तो हमेशा टाइफिड को कंप्रेसर पे ला करके ही इसको मिलाना चाहिए। तो मेरा टाइफिड भी पूरा क्लियर हो गया है। तो टाइफिड को मिलाने के लिए बहुत इजी है, कंप्रेसर पर करके ही मिलाए तो अच्छा रहता है इसका। और ये मेरा ब्रीदर किट टाइफिड कवर का जो कि गैस बाहर निकालता है। तो कभी भी इसको रिंग डाले या फिर ब्लॉक पिस्टन डाले तो हमेशा इसको चेंज कर देना चाहिए। और इसको हमेशा जो है सो कि चार से पाँच महीना में चेंज करते रहना चाहिए, नहीं तो रबड़ आइटम है, क्या होता है कि जल करके पूरा पकड़ लेता है। तो इसको और ये जो डायफ्राम का जो स्प्रिंग है ये भी कभी टूट जाता है या दब जाता है तो आपका आयल लीकेज होने लगता है। तो इसको भी मैंने समय समय से चार से पाँच महीना में हमेशा चेंज कराते रहना चाहिए, जिससे इंजन में लीकेज का कोई समस्या ना हो। और ये त्रिकोणीय प्लेट को लगा करके इसको हम टाइट कर देते हैं। तो ये मेरा टाइफिड कवर पूरा कंप्लीट हो गया है। और फिर ये मेरा देखिए स्टार्टिंग वायर है डीसी केबल का, तो इसको हम लगा करके डीसी लीवर में टाइट कर देते हैं। तो देखिए डीसी लीवर तभी काम करेगा जब इसको डीसी लीवर उठाने के बाद में एग्जॉस्ट वाल दबेगा तो ही काम करेगा। और इसको हैमर से थोड़ा वाल्व के ऊपर ठोक ले ताकि कंप्रेसर वीक ना हो। और लगभग मेरा ये सारा काम हो गया है और इसको टाइफिड कवर पैकिंग लगा करके इसे हम टाइट कर देते हैं और फिर इसको हम स्टार्ट करते हैं, देखते हैं क्या स्टार्ट होने में कोई दिक्कत करता है क्या। मेन इसका इंजन का काम करने का रीज़न था फ्रेंड्स कि इसका स्टार्टिंग डिस्टर्ब था, स्टार्ट नहीं हो रहा था गाड़ी। चार से पाँच रस्सी मारने के बाद में भी स्टार्ट नहीं हो रहा था, यानी कि इसका ब्लॉक पूरी तरह से फेल हो चुका था। इसके जिसके वजह से इसमें हमको ब्लॉक पिस्टन डालना है। इसमें ज़्यादा कुछ भी नहीं डाले, ब्लॉक पिस्टन डाले हैं और हेड को सर सफाई करके इसको धो करके सफाई करके हम लगा दिए हैं। तो अगर आपके ऑटो के अंदर में स्टार्टिंग प्रॉब्लम हो या ऑयल कंज्यूम होता है तो आप बेशक एकदम रिंग डाल दे या ब्लॉक पिस्टन डाल दे। अगर स्टार्टिंग प्रॉब्लम नहीं है तो आप बेशक रिंग डालें। और स्टार्टिंग अगर डिस्टर्ब है, नोजल पंप सही है, कंप्रेसर सही है, फिर भी स्टार्ट स्टार्टिंग में प्रॉब्लम है तो आप ब्लॉक पिस्टन डालें।
और आप, आपका सिर्फ मोबिल खा रहा है और स्टार्टिंग ठीक है तो आप उस स्थिति में आप रिंग को डालें तो आपका जो प्रॉब्लम है बिल्कुल ठीक हो जाता है। और ये मेरा डीजल फिल्टर तेरह नंबर का बोल्ट है, इसको खोल करके निकाल के हम अच्छी तरह से सफाई करके इसमें डीजल डाल करके फ़िल्टर लगा करके इसको हम टाइट कर देते हैं। और इसे लगाने के बाद ऑयल फ़िल्टर भी इसमें होता है, उसको भी चेंज करके इसमें हम ऑयल डालेंगे और फिर ऑटो को स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट तो ऐसे हो जाना चाहिए क्योंकि जो भी इसमें प्रॉब्लम था त्रुटि था मैंने निकाल दिया है। तो इसमें देखिए पी का ऑयल डाल रहे हैं इसमें हम, कभी भी इंजन ऑयल जेन्युइन ही डालें। और इसे डालने के बाद इस ऑयल कैप को लगा दीजिए। तो मेरा ऑयल कैप लग गया है और इसको हम अब एयर निकाल करके हम स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स मेरा पूरा कंप्लीट हो गया इंजन, पूरा सारे पार्ट्स को मैंने लगा लगा लिया है। और इसको देखिए उल्टा रस्सी मारने के बाद में या सेल्फ मारने के बाद में यहाँ से तेल फेंकना चाहिए। डायरेक्ट इसको न कसे, थोड़ा सा तेल फेंकने के बाद ही इसको टाइट करें, नहीं तो डस्ट जो होता है इसको नोजल में जा कर के चपक जाता है। अब इसको हम स्टार्ट करते हैं फ्रेंड्स। ये देखिए मेरा स्टार्ट, ये देखिए मेरा स्टार्ट क्विकली हो गया है। स्टार्टिंग में कोई दिक्कत नहीं है और बिल्कुल परफेक्ट हो गया है। तो मेन इसका स्टार्टिंग डिस्टर्ब था, तो फ्रेंड्स इसको मैंने सही कर दिया है ब्लॉक पिस्टन लगा करके। और स्टार्टिंग भी एक क्विक में हो रहा है। तो वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर दे, वीडियो को लाइक कर दे, शेयर कर दे, ताकि और भी ड्राइवर भाई ऑनर को हेल्प हो सके कि कौन काम कराने से मेरा प्रॉब्लम ठीक हो। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक।